जीवन में जितना मा का स्थान होता है उतना ही सिक्षक का स्थान होता है और ऐसे भी सिक्षक हमने देखे हैं कि जिनकों अपने से ज़्यादा अपनों की चिंता होती है वो अपने शिशों के लिए अपने विध्यार्थियों के लिए अपनी जीवन खपा देते हैं मा जन्म देती हैं, गुरु जीवन देता है हम सब के जीवन में सिक्षक का योगदान हमेशा हमेशा महसूस हो रहा है हर व्यक्ति के जीवन में, अपने बज़बन में, अपने ठीचर के कही हुई कोई इसी बात होगी जो हमारे जीवन का हिस्सा बन गई सिक्षक यह ब्रवसाय नहीं है, सिक्षक यह नोक्री भी नहीं है, सिक्षक एक जीवन धर्मा है सिक्षक कभी रिटाइड नहीं होता है कभी रिटाइड नहीं होता है नोक्री रहे आना रहे लिगे वो रिटाइड नहीं होता है वो मन से उसका रहमेशा रहता है कि नई पीडियो को कुछ से कुछ देते रहे हैं लेकिन वही लोग दे पाते हैं जो समय से दो कदम आगे जाते हैं अगर हमारा सिक्षक समय से दो कदम आगे नहीं है तो समाज कभी भी आगे नहीं जा सकता है और समय से दो कदम आगे वही हो सकता है जो बदलते हुए जगत को जानता है, समझता है, प्रयास करता है आज सिक्षक दिवस पर विद्यार्थी के मन में भी सिक्षक के प्रति वो खाव आवश्यक है विद्यार्थी का सिख्षक के प्रति आदर, सिख्षक का सिख्षा के प्रति समर्पन और विद्यार्थी और सिख्षक के बीच में एक अपनप्व का था यही एक जोड़ी होती है जो नसरब ज्यान परोस्ती है लेकिन जीवन जीने की कला भी सिखाती है और सपने संजोने की आदत भी बनाती है। आज का समय उन तपस्याओं का समरन करने का समय है। कि अगर हमें अच्छे डॉक्टर मिले होंगे, अच्छे एंजीनियर मिले होंगे, अच्छे साइंटिस मिले होंगे, तो उसके पीछे कोई न कोई शिक्षक होगा। आपके सिक्षकों से आपके जीवन में जुकुछ भी अच्छा होगा है। अगर दुनिया को बताएंगे, तो सिक्षक के प्रती देखने के रवईये में बढ़लावाएगा। एक गवरोग होगा। और समाज में हमारे सिक्षकों का गवरोग बढ़ाना हम सब का दाईक दो है। 5 सितंबर भारत के पूर्वराश्प्रती, डॉक्टर सर्वरपल्णी राधा क्रिश्णन जी का चल्मतीन है। और देश उसे सिक्षक दिवस के रूप में मनता है। वे जीवन में किसी भी स्थान पर पहुंचे है। लेकिन अपने आपको उन्होंने हमेशा सिक्षक के रूप में ही जीने का प्रयास किया। और इतना ही नहीं। वे हमेशा कहते थे अच्छा सिक्षक वही होता है जिसके भीतर का चात्र कभी मरता नहीं है। राश्ट्रपती का पद होने के बाद भी सिक्षक के रूप में जीना। और सिक्षक मन के नाते भीतर के चात्र को जिन्दा रखना। यह अद्बूत जीवन डक्टर राधा कृष्ण जी ने जी करके दिखाया।